नमस्कार मेरे पशुपालक साथियों, आज का एक और छोटा सा वीडियो लेके आ रहे हैं हिसार स्पर्म बायोटेक से। HSB Hisar sperm biotech जो हमने ये बुल स्टेशन चालू किया है, सीमन स्टेशन चालू किया है, वहाँ से ये वीडियो लेके आ रहे हैं। और एक नया बुल आज हम आपको अनाउंसमेंट करवा रहे हैं, एक नया बुल आपके लिए लेके आ रहे हैं। पुराने बुलों की तो वीडियो आपने काफ़ी सारी देखी होंगी, आज हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं चौटाला को। इसका बुल का नाम चौटाला हमने रखा है और बड़े बड़े धन्यवादी हैं वीर भाई के, वीर साहू भाई के farm से ये बुल आया है। उनके पास से हमारे पास ये दूसरा बुल आया है। एक बहुत ही अच्छी ब्लड लाइन का भीम नाम का जो हमारा साहिवाल बुल है वो भी भाई के farm से आया, राधा नाम की गाय का। और ये बुल भी जो है वीर भाई के farm से आया चौटाला। अभी बात करें ये जो हमारा सीमन स्टेशन है ये कहाँ पे इसका लोकेशन है, मैं बताना चाहूँगा। जो भाई गूगल मैप पे जाएंगे और हिसार स्पर्म बायोटेक डालेंगे तो हमारे farm की जो लोकेशन है वो आ जाएगी। कोई भी भाई आना चाहे, विजिट करना चाहे वो आ सकता है। और कॉन्टैक्ट नंबर की बात करूं तो नीचे स्क्रीन में HSB के कॉन्टैक्ट नंबर चल रहे हैं, आप वहां व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। मोस्टली आप कोशिश कीजिए कि कॉल ही करें। बाकी वीडियो में जो सप्लायरों के नंबर चलेंगे आप उन नंबरों पे अपने अपने एरिए के जो भी सप्लायर हैं उनको कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे यहाँ से तैयार हुए सीमन के लिए। अभी बात करें चौटाला की, तो जैसा कि आप चौटाला को देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छी ब्लड लाइन का बुल है, बिल्कुल जेड ब्लैक, थोड़े से बाल मेरे ख्याल से पूंछ में वाइट होंगे, बाकी सारे का सारा जो है काला है, पूंछ भी सारी काली है टोटली, कोई बाल जो है पूंछ में भी वाइट नहीं है। और चेहरा, सींग सारा कुछ मैं बताऊं उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, ये हमारे farm की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्लड लाइन है। अगर बात करूं स्ट्रॉन्गेस्ट क्यों बोला मैंने, उसका रीज़न ये है कि इसकी जो माँ है वो 25 प्लस की है, 26-27 किलो दूध इसकी माँ ने दिया है। इसकी माँ की जो माँ है वो 25 प्लस की है और इसकी माँ की माँ मान के चलो वो रानी है जो लक्ष्मी dairy farm वालों के पास है। और जो मोड़ी गांव से जहां से ये चली थी, जिस किसान के घर से ये बुल लिया था बबल भाई ने, बरिंदर सिंह संधू ने, उस टाइम की मैं वीडियो भी एक आपको बिल्कुल लास्ट में दिखाऊंगा। उन्होंने रेगुलर एग्जैक्टली जो है इस बुल की पूरी ब्लड लाइन जो है उस वीडियो में बताई है। जब बब्बल भाई ने लिया था ये बुल पहले, वहाँ से गया वीर साहू के पास और वीर साहू भाई के यहाँ से फिर आया जी हमारे पास। तो तीन पीढ़ी रानी 25 प्लस की होगी, रानी से जो कटड़ी पैदा हुई वो 25 प्लस की, फिर उसकी एक कटड़ी पैदा हुई उसका ये बेटा है। और इसकी जो मेरे ख्याल से आगे भी जो है ब्लड लाइन जो वीडियो मैंने सुना जो बबल भाई ने बनाया था वो वीर भाई को फॉरवर्ड किया था, वीर ने मेरे को फॉरवर्ड किया, तो उन्होंने कहा कि ये पांचवी पीढ़ी उनके पास है और बहुत अच्छे रिजल्ट ये देगा। अभी बात करें इसके जो बच्चे आए हैं वो वीर भाई के farm पे तीन भैंसों के तीन बच्चे आ चुके हैं, जिसमें एक कटड़ा आया है और दो कटड़ियाँ आई हैं। बहुत ही अच्छा कटड़ा भी बहुत अच्छा आया है, कटड़ियाँ भी बहुत अच्छी आई हैं। मेरे ख्याल से कटड़ी को तो दो कटड़ियाँ मैंने मेरे आंखों से देखी हैं, एक कटड़ी बिल्कुल काली पूंछ की है और एक कटड़ी थोड़े से बाल जो हैं वाइट हैं। बाकी पूंछ का चलो इतना मैटर नहीं होता, लेकिन murrah की बात करते हैं तो पूंछ के बारे में भी हमें बताना पड़ता है। अभी बॉडी करेक्टर की बात करूं बुल की तो बिल्कुल छोटे सींग का, बहुत ही काले रंग का और बहुत ही नंबर वन मैं बुल इसे कहूँगा, बहुत ही अच्छा बुल है। और इसके फादर की बात करूं तो इसका फादर HLDB से एक बुल HLDB का सीमन रखवाया गया था उन किसानों के द्वारा। जैसे ही मेरे को पता चलेगा कि वो कौन से आ, क्या नंबर था उस बुल का, वो भी मैं आपको बताऊंगा कोई नेक्स्ट वीडियो में। अभी उसका एग्जैक्ट सोर्स मैं वहां तक जा नहीं पाया हूं, तो फ़ोन पे ही बात हुई है। डॉक्टर साहब ने कहा कि जितनी मेरी कोशिश होगी उपलब्ध करवाने की मैं करूंगा, तो कभी जाके उनके पास फिर मैं HLDB के किस बुल का ये बेटा है वो सोर्स जो है आप तक लेके आऊँगा। तो ये बुल है जी चौटाला, इसके बच्चे आ चुके हैं वीर भाई के farm पे, नेचुरल मैटिंग के बच्चे आए थे। सीमन इसका तैयार है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा बुल। और HSB Hisar sperm biotech केवल और केवल जैसा कि आप स्ट्रो को देख पा रहे हैं, डबल प्रिंटेड स्ट्रो, दो लाइनें प्रिंट है स्ट्रो के ऊपर, एक के एक साइड लिखा है हिसार स्पर्म बायोटेक, दूसरी साइड लिखा है चौटाला। और जो बार कोड है वो स्ट्रो के चारों तरफ जो है वो रोटेट होता है। आप ये वीडियो में देख पा रहे हैं क्लियरली, हमारे सीमन की डुप्लीकेसी नहीं होगी। कोई भी भाई, बहुत सारी डुप्लीकेसी मार्केट में चली हुई है, कोई भी भाई हमारे farm पे आके, अगर हमारे पास पचास हज़ार डोज पड़ी हैं या पाँच लाख डोज पड़ी हैं, कोई भी स्ट्रो निकालो, स्ट्रो से डीएनए हो जाएगा। किसी भी बुल का ब्लड सैंपल लो, उसको का जहाँ कहीं आपको करवाना है डीएनए, आप वहाँ डीएनए के लिए भेज दो। अगर डीएनए मैच नहीं हुआ तो जो सज़ा आप बोलोगे वो मैं भुगतने के लिए तैयार हूँ। डीएनए की गारंटी के साथ एकमात्र हम ऐसा सीमन प्रोवाइड करवा रहे हैं मार्केट में, जो अकेला ऐसा Semen Bank है जो डीएनए तक की गारंटी लेता है। तो चौटाला को आप अपने जो भैंसे हैं उनके ऊपर यूज करें, बहुत अच्छे रिजल्ट देगा, बहुत अच्छे पैदा, अच्छे जो बच्चे हैं वो पैदा कर रहा है। और नस्ल सुधार में एक जो नस्ल सुधार की बात करें तो क्यों ज़रूरी है? आज तूड़ी के रेट महंगे हैं, फीड के रेट महंगे हैं, हमें छः सात किलो दूध पे जो भैंसें अटक जाती हैं उससे आगे बढ़ने पड़े पड़ेगा। हमें दस किलो से बारह किलो पे, बारह से पंद्रह पे, पंद्रह से बीस पे जाना पड़ेगा। तो उस अहम योगदान में हिसार स्पर्म बायोटेक अपना कोई ना कोई कुछ ना कुछ अपना पार्टिसिपेशन दे रहा है और बहुत सारी जगह हमारा सीमन उपलब्ध है। महाराष्ट्र में उपलब्ध है, उत्तर प्रदेश में उपलब्ध है, राजस्थान में उपलब्ध है, हरियाणा में, पंजाब में। तो लगभग लगभग धीरे धीरे हम आगे जो फ्यूचर में मध्य प्रदेश है और जो लखनऊ वाला एरिया है उत्तर प्रदेश का, वहाँ भी सीमन उपलब्ध करवा रहे हैं। तो धीरे धीरे करके सारे जो है देश में हम सीमन लेके जा रहे हैं। तो आप जो भाई वीडियो के माध्यम से मेरे को देख पा रहे हैं, चाहे वो फेसबुक पे देख पा रहे हों, चाहे यूट्यूब पे देख पा रहे हों, तो आप हमसे जुड़ें और सीमन HSB का, हिसार स्पर्म बायोटेक का आप सीमन यूज़ करें। आंख बंद करके अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। क्वालिटी की बात करें, भैंसों में बड़ी समस्या रहती है, गाय में भी रहती है कि गाभिन ना ठहरना। उसका एक मोटा रीज़न ये होता है कि जो सीमन हम, जो स्ट्रो हम दे रहे हैं उसके अंदर क्वालिटी अच्छी नहीं होती स्पर्म वगैरह की। तो उस पर भी हमने काफ़ी काम किया है। पंजाब से, हरियाणा से काफ़ी रिपोर्टें राजस्थान से हमारे पास हैं कि जो गायें या भैंस गाभिन नहीं ठहरती, फंडर हो जाती हैं, उन भैंसों को भी हम, हमारी कंपनी का सीमन लग रहा है तो वो बहुत अच्छे रिजल्ट जो है लेके आ रहा है मार्केट में। भैंसें गाभिन रुक रही हैं, गायें गाभिन रुक रही हैं। बहुत सारे बुल तो हमारे ऐसे हैं जिनको बहुत सारे डॉक्टर केवल और केवल फंडर भैंसों पे ही यूज करते हैं कि उनको ये पता है कि इनका सीमन लगा दो, भैंस गाभिन रुक ही रुक जाना है। तो आप गाय भैंस में जहाँ कहीं भी आप यूज करते हो, लगभग सारी ब्रीड हमारे पास है, murrah हमारे पास है। जब तक ये वीडियो डलेगी गिर हमारा चालू हो जाएगा, थार पारकर हमारा चालू हो जाएगा, एच एफ हमारे जो है वो मार्केट में है, जर्सी है वो मार्केट में है, साहिवाल है वो मार्केट में है, हरियाणा है वो मार्केट में है। और एक एक बुल छांट के हमने लिया है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, चाहे किसी भी ब्रीड का हो। जो पशुपालक भाई मेरे से जुड़े हुए हैं या पहले से जो वीडियो वगैरह देख रहे हैं वो जानते हैं कि हिसार स्पर्म बायोटेक एक एक बुल चुन चुन के लेके आता है। तो वही हमारा जो ये चौटाला है वो बहुत अच्छे रिजल्ट देगा, गारंटी के साथ मैं ये कहता हूँ बात। बाकी गारंटी तो देखिए मैंने बोल तो दिया अच्छे बच्चे पैदा करेगा। दूध की जब बात आती है तो वो हमें देखना पड़ेगा कि माँ कितने दूध की है, वो फ्यूचर की बातें हैं, वो बाद में हम बात करेंगे। तो बुल देखो जी चौटाला नज़दीक से आप कैसा लगा कमेंट्स करके बताना ज़रूर। बिल्कुल पतली चमड़ी का, जिसकी तीन चार पाँच पीढ़ी पच्चीस प्लस पे चल रही है, बच्चे बहुत अच्छे पैदा कर रहा है, खुद एच एल डी बी के सीमन का है। और कैसा लगा कमेंट्स करके बताना। जितने भी भाई जुड़े हुए हैं वीडियो के लास्ट तक, यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं या फेसबुक पे जुड़े हुए हैं, तो वीडियो को शेयर करते रहें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों तक ये वीडियो पहुंचे, चाहे वो आप व्हाट्सएप के माध्यम से करें, चाहे फेसबुक पे करें।
जहां तक भी आप पहुंचा पाएंगे, किसानों का कुछ ना कुछ हम भलाई करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, जितने भी जुड़े हैं सबको मेरी तरफ से नमस्कार।
भाई ये तो पक्का ही बैठ गया। हम्म,
का बैठ गया, हार गया तड़के का। खड़ा हो,
ये कटड़ा
खड़ी रह, खड़ा रह।
ठीक।
घंटी लग गई है, हट जा।
भाई ये सब बीज है, मैंने को रोकने छका देगो बहन जो यही यही झोटी आऊंगी तो देखण जो गिर छकमा है दूध।
तो राम राम।
राम राम भाई।
आप, आप आपका गांव मौड़ी, ठीक है, चरखी दादरी।
मोड़ी जी। हाँ भाई, चरखी दादरी।
तो जो इस काटड़े का जो खरना है इसके बारे में बैठ के बना लो, बैठ के बातचीत करनी है अपनी आपस में, ठीक है।
हाँ जी, हाँ बैठ के बना लो, बैठ के बना लो।
तो मतलब आपके खरने के बारे में बताओ जी,
हमारा खाना बारह में ऐसा है जी, सबसे पहले ये भैया पीढ़ी समझो पांचवी आ गई इस कटड़े की।
या कटड़े की। हाँ जी,
शुरू में जो पहली पीढ़ी थी उसका दूध था 19-20 लीटर,
ठीक है।
और जो जोटा ते क्रॉस होड़ी थी और उसका जो कटिया पैदा हुई बना तीसरी जब ब्याई जब उसका दूध तोला गया 27 लीटर।
जो पहली भैंस ये संदीप ले गया था
हाँ, संदीप ले गया था,
पांडवाना राम सिंह
पांडवानी है,
पांडवानिया राम सिंह ले गया था, 27 लीटर दूध इन्हें निवास में भी लगाई शायद चरखी।
वो भैंस,
लाई थी।
वो भैंस मान लो उस भैंस की क्या खासियत आपको लगी?
उस भैंस की ये खासियत थी, एक तो मतलब लंबा दूध देती और पूरा दूध देती और अच्छा खरना मतलब बढ़िया कटिया देती।
हम्म, आपके पास ही कटिया पैदा हुई थी वो,
हाँ, मेरे पास ही कटिया पैदा हुई थी।
उसने पहले ब्यात में कितना दूध दिया था?
पहले ब्यात में दिया 17-18 लीटर नॉर्मल चराई,
ठीक है। क्या चराते थे, जैसे क्या डालते थे, कितना?
जैसे थोड़ा गेहूं का दलिया, बंदोले और खल, बंदोला ही खल है, 17-18 लीटर दूध।
सत्रह अठारह आपके पास दिया, सत्रह अठारह। तो सत, तब पैदा हुई थी पहले, पहले
फिर उसने जो खार की ब्याई उस मौके पहलवान ब्याई जब पटिया दी, हाँ पटिया दी, उसकी पटिया भी फिर वो है मतलब 27 लीटर दूध होया, वो ही ले गया।
बढ़िया दी। हाँ उसने, हाँ जी, वो जो ले गए थे पांडवानिया ले गए थे।
पांडवाने आए वो ऊन भी वो है पांडवानी आए ले गया,
हाँ, तो, तो वो भैंस आपने मतलब जो कितना दूध तोल के दी थी पहली?
उसने भी पांडवानी आए ले गया। वो पहले दी उसका दूध जिस तरह उरे हमारे नॉर्मल चराए में न दूध तोला लीटर बने थे 26 और तोल बनया था ताखड़ी का बनया 24 लीटर, आ, आ, 24 किलो 800 ग्राम, 800 ग्राम तोल के, हाँ दो एक खड़ खाली करके और फिर दो खड़े अपना हाथ काट के ने और ताखड़ी पर भी तोलिया और डब्बा ही भरया।
हम्म, चौबीस किलो आठ सौ ग्राम दूध तोल के ले गए थे पहली जो बड़ी भैंस। हम्म, बिल्कुल। तो वो उस भैंस के नीचे घी कितना था?
बताइए घी तो जी हम वैसे देखो तोल के नहीं देखा, पर शेर घी तो ऊपर ऊपर घी की भैंस से हमारा दूध नहीं बिकता।
दूध आपके आपके पास दो ब्यांत रही इसका मतलब वो।
मतलब हरेक ये जो खरना चल रहा है ये हरेक दो दो ब्यांत दूध की तीसरे ब्यांत में बेच रहे हैं हम।
अच्छा, तो दूसरे ब्यांत उसने कितना दूध दिया फिर?
हाँ, दूसरा ब्यांत का है दूध है यो खारकी का सत्रह अठारह लीटर और दूसरा ब्यांत का पच्चीस छब्बीस सत्ताईस लीटर था।
जो चौबीस, हाँ, और ये ले गए थे फिर।
ये ले गए थे दोनों, ये ले गए थे, तीसरी भी ये ले गए हैं।
फिर उसकी जो पहले ब्यांत की पार्टी थी, पहले ब्यांत की पार्टी भी ये ले गए थे, वो थोड़ी खुले से सिंग की जो तो दिखाई
हाँ, पहला ब्यांत की भी ये ले गए थे।
हाँ हाँ
थी।
हाँ,
हाँ हाँ हाँ।
हाँ,
और दूसरा ब्यांत की भी मतलब उसका खरना भी ये ले गया है।
तीन ले गया।
उसके उस उसके नीचे पाडा जा रहा था दूसरे ब्यांत में।
दू, दूसरा ब्यांत में उसके नीचे पड्डा जा रहा था और फिर जो उसकी पडिया बची थी ना वो तीसरी बार इब का ले गया ये।
हाँ। हाँ। हाँ, वो ले गया था। हाँ हाँ हाँ।
हाँ, तीन वो हो गया और चौथा इस खरना का यो।
फिर वो पटिया जो ले गए थे उसकी आगे पटिया पैदा हुई,
हाँ, उसके आगे पडिया पैदा है वो ही अभी ले गए, उसकी जो पडिया पैदा हुई थी वो अभी आएगी।
जो अब ये ले गए हैं, जो अब ये ले गए हैं। ठीक है।
कार की भी आओगे।
और जो पहली भैंस की जो पटिया थी पहले ब्यांत की, उसका कितना दूध तो लिया आपने? पहले ब्यांत में कितना था और फिर दूसरे में कितना?
पहले तो हमने जी इस चीज का तोलन तलन का कोई जकरा नहीं था, दूध हमारे बिकता नहीं था
अंदाजन अंदाजन
अठारह सत्रह किलो।
और खारकी का सत्रह अठारह लीटर दूध था।
उसके था, उसकी पार्टी के।
हाँ,
और फिर दूसरे में कितना दिया?
दूसरा हम तो सताईस लीटर दूध काट
सताईस लीटर।
तोल के ले गए थे, तोल के ले गए थे।
तोल के ले। हाँ
उसकी आगे जो पहली भैंस की पडिया की आगे पडिया फिर ये ले गए अब,
हाँ।
हाँ, फिर ये ले गए, उसका भी उतना है दूध।
वो कितना दूध देती है? पहले ब्यांत में कितना दूध दिया
पहले ब्यात में वो है सत्रह अठारह लीटर दूध, दूसरा में पच्चीस छब्बीस लीटर दूध, मतलब जैसे ताज़ा ब्याह है पंद्रह दस दिन की गए।
और दूसरे में कितना तोल के ले गए? हाँ, अब आपने तीसरे की, की दी है वो,
हाँ, तीसरा की दी है खारकी की, ये जोटी खड़ी है, दूधन का ये है।
तीसरा ही दिए।
और उसका ये कटड़ा है, मतलब पहली भैंस की कटड़ी का आगे पहली भैंस जिसने छब्बीस किलो दूध तोले आपके पास छब्बीस सताईस, उसकी कटड़ी आगे उसने भी छब्बीस सताईस तोले, उस भैंस की आगे फिर पाडी उसने भी छब्बीस सताईस किलो दूध तोलिया जो ये अब, अब ले गए हैं, उसका ये पाडा है।
हाँ, उसका कटड़ा है। हम्म, हाँ हाँ, बस। हाँ हाँ, अब ले गया, उसका ये पाडा है।
तो उस भैंस का ये क्या लगे पाडा, मतलब
पड़दादी होगी।
पड़दादी होगी वो बड़ी भैंस इस कटड़े की।
हाँ, बड़ी बात इस कटड़े की।
और आप क्या सोचते हो जी आगे, मतलब हम हम जैसे इसे लेके जा रहे हैं, क्या सोचते हो भी क्या करेगा आगे?
बढ़िया नस्ल सुधार कराओ।
ये तो जी नस्ल सुधार के लिए है स्पेशल।
ठीक है,
हमने काटना जैसे हमारा तो दूध ते टलती बेच देते हैं, लेकिन ये कटड़ा हमने मतलब नस्ल सुधार के लिए पाला है,
हाँ। ठीक है, अच्छा,
और नहीं तो पहले बेच देते इसको।
पहले छोटा ही भेज देते, ठीक है,
हाँ, लेकिन दूध तो टालती है बेच दिया करा कटड़े को, लेकिन ये नस्ल सुधार के लिए पाला है भाई, अच्छी नस्ल का है।
हाँ हाँ। हाँ, इसकी पार्टियां जो आएंगी आप क्या सोचते हो भी आम भैंसों से कितना दूध दे देंगी?
और इसकी पाडी अगर इसी पे आई तो नॉर्मल पच्चीस लीटर दूध।
अच्छा, चलो हम धन्यवाद दें आपने जो हमें ये चीज़ दी।
हाँ, बधाई।
और घी आपकी लाइन के नीचे मतलब टोटल,
मतलब एक किलो तो ऊपर ऊपर घी है।
ठीक है, मतलब बढ़िया।
हाँ, बढ़िया।
हाँ जी,
एक किलो तो ऊपर ऊपर की।
अच्छा ठीक है ठीक है, चलो बढ़िया, चलो आपने अच्छी नस्ल पाली।
हाँ बताइए। और शेर की तो ऊपर ऊपर की है और ये मतलब लगती चालती आ रही सारा ब्याता की तीनों बरियो ले जा रहा है संदीप का दादा।
ठीक है ठीक है जी, चलो ठीक है जी।